नेचुरली अगर आप बिना किसी ट्रीटमेंट के नेचुरली हेयर लॉस रोकना चाहते हैं और हेयर ग्रोथ पाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। देखते रहिए एंड तक और डर्मेटोलॉजिकली प्रूवन स्पेसिफिक टिप्स वाला सेक्शन तो ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Manali Shah, chief dermatologist, dermatosurgeon and laser specialist at Clear Skin and HairMD clinics Pune से। आज हम बात करेंगे हेयर लॉस की प्रॉब्लम से निपटने के लिए कुछ नेचुरल रेमेडीज की। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि हेयर लॉस सिर्फ आपकी अपीयरेंस को ही नहीं बल्कि आपकी सेल्फ एस्टीम को भी अफेक्ट करता है और कुछ लोग हेयर लॉस की प्रॉब्लम से सफ़र करने के बावजूद ट्रीटमेंट के लिए नहीं जा पाते अपने पर्सनल या मेडिकल रीजंस की वजह से। इसलिए आज हम देखेंगे कुछ नेचुरल रेमेडीज और टेक्निक्स जो आपके बालों को दोबारा उगने में मदद कर सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले समझते हैं कि हेयर लॉस कौन से कौन से कारण की वजह से होता है। हेयर लॉस के कई कारण हो सकते हैं। कुछ कॉमन फैक्टर्स है जेनेटिक, Hormonal imbalance और Nutritional deficiencies. कभी कभी ये हेयर लॉस का असली कारण क्या है वो अपने आप में एक चैलेंज बन जाता है, लेकिन एक बार जब हम रूट कॉज को आइडेंटिफाई कर लेते हैं तब हमें सही सॉल्यूशन मिलने की संभावना बढ़ जाती है। आइए समझते हैं कि क्या हो सकता है ये। तो पहला है nutritional tips for hair growth. हम जानेंगे पहले कि डाइट में क्या करना चाहिए। अगर हेयर लॉस आपकी insufficient diet and nutritional deficiency की वजह से हो रहा है तो उसके लिए नेचुरल रेमेडी है प्रॉपर डाइट। एक बैलेंस डाइट जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट से भरपूर हो, हेल्दी हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। आइए डिटेल में समझते हैं। तो डाइट में आपको time to time proper diet लेना है with proper ingredients and proper involvement of protein. सबसे पहला इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है आयरन। आयरन ये one of the most important cause है हेयर लॉस का, mainly in vegans and women with heavy periods. Iron की वजह से बेसिकली हीमोग्लोबिन जो प्रोटीन है जो ऑक्सीजन कैरी करता है वो बनता है, तो ये इन्वॉल्व होना अपने डाइट में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सेकंड है बायोटिन, विटामिन 7। सो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कैरेटिन फॉर्मेशन के लिए। सो बायोटिन रिच फूड्स हमको डाइट में शामिल करना बहुत ज़रूरी है, जैसे seeds, fresh leafy vegetable, avocado, cauliflower etcetera. Third है ओमेगा 3 फैटी एसिड्स। यस, ये बालों को हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हेल्पफुल रहता है, इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए, स्ट्रेस को कम करने के लिए हेल्प करता है। प्लस इसेंशियल ऑयल जो है इसमें वो स्किन को स्ट्रेंथनिंग देता है, डर्मिस को स्ट्रेंथनिंग देता है। ये flax seeds, chia seeds, walnuts, dry fruits और फिश में मिलता है। विटामिन B12 ए अनदर इंग्रेडिएंट है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये रेड ब्लड सेल्स के प्रोडक्शन में मदद करता है जो ऑक्सीजन को हेयर फॉलिकल्स तक पहुंचाने में मदद करते हैं। सो विटामिन B12 आपको डेयरी प्रोडक्ट्स, एग्स, मीट या फोर्टिफाइड फूड्स में मिलते हैं या सीरियल्स में मिलता है। Vitamin D3 hair follicles के नए और पुराने दोनों को स्टिमुलेट, हेयर फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करने में मदद करता है। जैसे विटामिन डी यूजुअली फूड में नहीं पाया जाता, बट सर्टन फोर्टिफाइड फूड्स या सन एक्सपोजर से मिलता है या सर्टन सप्लीमेंट्स आपको लेना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा है vitamin C rich food. Vitamin C collagen production के लिए हेल्प करता है, तो स्काल्प के डर्मल लेयर को स्ट्रेंथनिंग के लिए, हेयर फॉलिकल सेल्स को स्ट्रेंथनिंग के लिए ये हेल्पफुल रहता है। तो ये broccoli, citrus fruits, tomatoes, almonds and amla में रहता है। Then vitamin E. Vitamin E is very important to relieve stress. Free radical mechanism से ये ऑक्सीजन इंड्यूस्ड स्ट्रेस को ये कम करता है। So green leafy vegetables, then almonds, raisins, vitamin A भरपूर मात्रा में पाया जाता है। सो आपकी हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करना है तो प्रॉपर बैलेंस डाइट होना with all this ingredients is very important. इसके अलावा आपको हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को, डर्मेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना ज़रूरी है, जो आपके इन्वेस्टिगेशंस करेंगे, प्रॉपर एग्जामिन करेंगे और आपको सलाह देंगे। इनका रेगुलर यूज़ आपके बालों में नोटिसेबल चेंज लाएगा। इनके अलावा कुछ और टेक्निक्स और नेचुरल रेमेडीज़ और सर्टन इंस्ट्रक्शंस हम देखेंगे जो हेयर लॉस को रोकने के लिए और हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करने में मदद करेंगे। हेल्दी डाइट के अलावा और सारे कई टिप्स हैं जो हम देखेंगे एक एक करके, जो आपके हेयर फॉल को कम करने के लिए और हेयर को रिग्रोथ करने में हेल्पफुल रहते हैं। तो पहला है scalp massage. Regular scalp massage आपके बालों के ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है और हेयर फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करता है, जो हेयर ग्रोथ को प्रमोट करेगा। आप किसी भी नेचुरल ऑयल्स जैसे कि कोकोनट, आलमंड या जोजोबा ऑयल का यूज़ करके जेंटल सर्कुलेशन मोशंस में मसाज कर सकते हैं। सेकंड is aromatherapy, जिसमें एसेंशियल ऑयल्स जैसे lavender, peppermint, thyme hair growth को प्रमोट करने में इफेक्टिव रहते हैं, उनका यूज़ कर सकते हैं along with certain carrier oil जैसे कि कोकोनट ऑयल या कैस्टर ऑयल। इसके अलावा सर्टन रिलैक्सेशन टेक्निक्स भी हेल्पफुल रहते हैं जो आपको स्ट्रेस रिलीफ करने में हेल्पफुल रहेंगे। सर्टन रेगुलर एक्सरसाइज, मेडिटेशन वो आपको स्ट्रेस रिलीफ करने में मदद करते हैं और ये बहुत ही हेयर को इम्प्रूवमेंट देता है, हेयर फॉल कंट्रोल करने में हेल्प करता है। Then next is onion juice. Yes, onion juice is effective stimulator of hair follicles and hair growth. उसका सल्फर कंटेंट हेयर के रूट्स को स्टिमुलेट करता है। सो फ्रेश अनियन जूस आप डायरेक्टली स्कैल्प पर लगा सकते हैं और थोड़ी देर के बाद हेयर वॉश कर सकते हैं, जो आपके बालों को कंडीशनिंग भी करेगा और नोटिसेबल इम्प्रूवमेंट भी लाएगा। Then our very important and well known thing is aloe vera. Yes, aloe vera gel fresh या आप यूज़ कर सकते हो, जिससे आपको हेयर का कंडीशनिंग भी हो जाएगा और स्कैल्प भी क्लीन हो जाता है because it has antibacterial and anti inflammatory properties. So aloe vera is one of the very important product which helps for your healthy hair. उसके बाद जो आता है वो है regular hair wash and use of proper shampoo and conditioner that makes your scalp free from dandruff and cleanliness. So next है regular hair wash. Yes, proper shampoo और कंडीशनर यूज करना भी बहुत ज़रूरी है आपके स्कैल्प के अनुसार। लेकिन याद रहे, किसी भी नए ट्रीटमेंट को ट्राई करने से पहले अपने स्किन टाइप और एलर्जीज का ध्यान रखें। एक डर्मेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट करें। लाइफस्टाइल चेंजेस और हेल्थ केयर के लिए बहुत ज़रूरी रहते हैं। उस प्रकार से आपके रूटीन में ये सब चीज़ें इनकॉर्पोरेट करिए। अपने डेली रूटीन में कुछ चेंजेस लाकर हेयर लॉस को प्रिवेंट कर सकते हैं और हेयर ग्रोथ को प्रमोट कर सकते हैं। उसके अलावा है फर्स्ट थिंग कि हेयर लॉस का ही स्ट्रेस मत लो और ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रेस की वजह से again hair fall can increase. So proper treatment, immediate treatment and proper lifestyle will help you to reduce hair fall. Proper नींद लेना बहुत ज़रूरी है। रेगुलर हेयर ग्रोथ साइकिल के लिए प्रॉपर नींद बहुत ज़रूरी है। 7 से 9 घंटे आपको नींद, इफ़ेक्टिव नींद होना बहुत ज़रूरी रहता है। Proper healthy balance diet important रहता है। जैसे कि हमने पहले देखा कि essential nutrients, vitamins, minerals, proper quantity में प्रोटीन्स एंड हेल्दी फैट्स, ये सब इसेंशियल है हेयर के स्ट्रक्चर फॉर्मेशन के लिए और उसके साथ ही स्किन की, स्कैल्प के स्किन की हेल्थ के लिए। तो ये सब थी कुछ information and important tips for your healthy hair and to reduce hair fall. कुछ इसेंशियल टिप्स जो आप रूटीन हेयर केयर में इन्वॉल्व कर सकते हैं, जैसे gentle hair wash. Hair wash regularly हफ्ते में जैसे 2 या 3 बार आप कर सकते हो, उतना काफ़ी है। ज़्यादा बार धोने से नेचुरल ऑयल रिमूव हो जाता है जो स्कैल्प को ड्राई और फ्लेकी बना सकता है। और कोई भी प्रोडक्ट्स यूज़ करने करने से पहले ये चेक करिए कि वो सल्फेट फ्री, पैराबेन फ्री हो और वो आपके हेयर को डैमेज ना करें। अल्कोहल और स्मोकिंग अवॉइड करें। Alcohol smoking blood circulation hamper करता है हेयर रूट को, इसलिए alcohol and smoking habits avoid करना बहुत ज़रूरी है। गीले बालों को अपने आप सूखने देना ज़रूरी है या नेचुरली एयर से या धूप में सुखाना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, आज हमने देखा कि कैसे नेचुरल तरीके से आप हेयर लॉस को रोक सकते हैं और अपने बालों को दोबारा उगा सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आप सीवियर हेयर लॉस से जूझ रहे हैं या फिर बाल पैचेस या अंडरलाइंग हेल्थ इश्यूज नोटिस कर रहे हैं तो प्लीज़ एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल या बोर्ड सर्टिफाइड डर्मेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट ज़रूर करिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। कुछ आपको डाउट्स है, कुछ क्वेरीज है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एडिशनल सोर्सेस और रिकमेंडेशंस हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। धन्यवाद और अपना ध्यान रखें। Take care.